हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। आज हम आपके 23 अगस्त से जितने भी जीके और साइंस के क्वेश्चन पूछे गए थे उन्हें सभी के बारे में अच्छे से चर्चा करेंगे। तो चलिए आइए शुरू करते हैं। देखिए, आपका पहला क्वेश्चन पूछा गया था कि वेदरा का युद्ध कब हुआ था? तो वेदरा का युद्ध आपका सत्रह सौ उनसठ ईस्वी में अंग्रेजों और डचों के बीच हुआ था। अगला आपका क्वेश्चन था कि बल और विस्थापन के गुणनफल को क्या कहा जाता है? तो कार्य कहा जाता है। सिंगरौली किसके लिए प्रसिद्ध है? तो सिंगरौली आपके कोयला के लिए प्रसिद्ध है। यहाँ पर आपका मोटी परत का कोयला मिलता है। अगला आपका क्वेश्चन था कि चेचक के टीके की खोज किसने की थी? तो एडवर्ड जेनर के द्वारा किया गया था। किसने कहा था कि भारत की आज़ादी के बाद कांग्रेस को ख़त्म कर देना चाहिए? तो महात्मा गांधी जी के द्वारा कहा गया था। इसके आगे देखिए, इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन था कि मेजर ध्यानचंद पुरस्कार से पहले सर्वश्रेष्ठ पुरस्कार कौन सा था? तो अर्जुन पुरस्कार था। अर्जुन पुरस्कार की शुरुआत कब होती है? तो उन्नीस सौ इकसठ ईस्वी में यह आपका खेल के क्षेत्र में दिया जाता है। इसके आगे देखिए, इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन था कि नॉन स्टिक बर्तन में किसकी कोटिंग लगी रहती है? तो टेफलान की कोटिंग लगी रहती है। अगला क्वेश्चन है कि भारत का पहला वाणिज्य नाभिकीय ऊर्जा संयंत्र कब खोला गया था? तो उन्नीस सौ उनहत्तर ईस्वी में महाराष्ट्र के तारापुर में खोला गया था। अगला आपका क्वेश्चन था कि चंद्रमा पर पहला कदम कब और किसने रखा था? तो उन्नीस सौ उनहत्तर ईस्वी में नील आर्मस्ट्रांग के द्वारा रखा गया था। अगला आपका क्वेश्चन था कि लावा के कारण किस मिट्टी का निर्माण होता है? तो काली मिट्टी का निर्माण होता है। इसके आगे देखिए, इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन था कि बजट को कौन तैयार करता है? तो वित्त मंत्रालय के द्वारा तैयार किया जाता है। अगला आपका क्वेश्चन था कि एन एफ एन का फुल फॉर्म क्या होता है? तो मिजो नेशनल फ्रंट होता है। भारत में सर्वाधिक उर्वरक उत्पादन करने वाला राज्य कौन सा है? तो गुजरात इसका सही उत्तर हो जाएगा। इसके आगे देखिए, इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन था कि राजस्थान के पहाड़ी इलाकों को किस वर्ष यूनेस्को में शामिल किया गया था? तो वर्ष 2013 में शामिल किया गया था। गांधी जी के असहयोग आंदोलन के समय कौन सा आंदोलन हुआ था? तो चौरा चौरी कांड हुआ था। और यह कब हुआ था? तो 5 फरवरी 1922 ईस्वी को हुआ था। अगला आपका क्वेश्चन था कि इंग्लैंड की महारानी के द्वारा नाइटहुड की उपाधि किसे प्रदान की गई थी? तो जे जे ईरानी को किया गया था। अगला आपका क्वेश्चन था कि जब भूपर पट्टी हिलती है तो उसे क्या कहते हैं? तो उसे भूकंप कहा जाता है। अगला आपका क्वेश्चन था कि वर्ष 2021-22 की जीडीपी वृद्धि दर कितनी थी? तो लगभग आपका 4% था। इसके आगे देखिए, इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन था कि तुर्की में कौन सा आंदोलन सविनय अवज्ञा आंदोलन से प्रेरित था? तो इसका सही उत्तर आपका हो जाएगा युवा तुर्क आंदोलन था। चार मीनार कहाँ स्थित है? तो हैदराबाद में स्थित है और इसका निर्माण आपके कुल्लू कुतुबशाही के द्वारा कराया गया था। अगला आपका क्वेश्चन था कि डफरिन के समय कौन सा एक्ट भारत आया था? तो बंगाल लगन कानून भारत आया था। अगला आपका क्वेश्चन था कि ग्रैमी अवार्ड 2022 कहाँ आयोजित हुआ था? तो लास वेगास में आयोजित हुआ था। तो इसे आप अच्छे से याद रखिएगा। इसके आगे देखिए, इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन था कि इंडिया गेट कहाँ स्थित है? तो दिल्ली में स्थित है। गेटवे ऑफ इंडिया कहाँ स्थित है? तो मुंबई में स्थित है। अगला आपका क्वेश्चन था कि कौन सा त्यौहार राजस्थान में नहीं मनाया जाता है? तो ब्रज होली नहीं मनाया जाता है। देखिए ये आपका ऑप्शन में दिया गया था तो यही सही उत्तर होगा। अगला आपका क्वेश्चन था कि 2023 में कितने लोगों को परमवीर चक्र मिला है? तो 21 लोगों को मिला है, तो इसे आप अच्छे से याद रखिएगा। इसके आगे देखिए, देखिए इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन दे रहा है। अगला आपका क्वेश्चन है कि रविशंकर को ग्रैमी पुरस्कार कितनी बार मिला है? तो 5 बार मिला है। अगला क्वेश्चन है कि उत्तर प्रदेश का वर्ष 2021 का भारत भारतीय सम्मान किसे दिया गया है? तो इसका सही उत्तर आपका हो जाएगा डॉक्टर रामानाथ त्रिपाठी को दिया गया है। अगला आपका क्वेश्चन है कि महात्मा गांधी ने भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के किस अधिवेशन की अध्यक्षता की थी? तो बेलगांव अधिवेशन की अध्यक्षता की थी। और कब किया था? तो 1924 ईस्वी में किया था। अगला क्वेश्चन था कि भारत में सबसे ज़्यादा मिट्टी कौन सी पाई जाती है? तो जलोढ़ मिट्टी पाई जाती है और यह आपकी सबसे उपजाऊ मिट्टी भी है। अगला क्वेश्चन है कि कामाख्या मंदिर किस सदी में बनी है? तो 8वीं से 17वीं सदी के बीच में बना है। इसके आगे देखिए, इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन था कि जीडीपी के कितने भाग होते हैं? तो 2 भाग होते हैं। खाद्यान्न की खरीद और भंडार के लिए कौन सा संस्था जिम्मेदार है? तो भारतीय खाद्य निगम एफसीआई जिम्मेदार है। अगला आपका क्वेश्चन था कि एलोरा की गुफा अजंता से कितनी दूर है? तो 100 किलोमीटर की दूरी पर है। अगला क्वेश्चन था कि इटली का एकीकरण की तलवार किसे कहा जाता है? तो गैरीबाल्डी को कहा जाता है। अगला क्वेश्चन था कि शून्य आधारित बजट सबसे पहले किस देश ने पेश किया था? तो संयुक्त राज्य अमेरिका के द्वारा पेश किया गया था। इसके आगे देखिए, इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन था कि सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था किस राज्य का है? तो महाराष्ट्र राज्य का है। भारतीय राष्ट्रीय सेना आईएनए का गठन किस देश में हुआ था? तो सिंगापुर में हुआ था। इसके आगे देखिए, इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन था कि राष्ट्रीय खेल प्रोत्साहन पुरस्कार किस वर्ष दिया जाना शुरू हुआ था? तो वर्ष 2009 से दिया जा, जा, जाना शुरू हुआ था। अगला क्वेश्चन है कि मछली उत्पादन में भारत का कौन सा स्थान है? तो तीसरा स्थान है। वर्षा ऋतु में बोई जाने वाली फसलों को क्या कहा जाता है? तो खरीफ फसल कहा जाता है। अगला आपका क्वेश्चन था कि आकाश गंगा का वर्णन किस वैज्ञानिक ने किया था? तो थॉमस राइट के द्वारा किया गया था। अगला आपका क्वेश्चन है कि फ्यूनेरिया किस वर्ग का है? तो फ्यूनेरिया आपका ब्रायोपिस्डा वर्ग का है। इसके आगे देखिए, इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन था कि प्रोकैरियोटिक किस वर्ग से संबंधित है? तो मोनेरा से संबंधित है। भूकंप की तीव्रता कैसे ज्ञात की जाती है? तो सिस्मोग्राफ से ज्ञात किया जाता है।
अगला आपका क्वेश्चन था कि हमारे आसपास के वातावरण को क्या कहा जाता है? तो पर्यावरण कहा जाता है। अम्लीय वर्षा का पीएच मान कितना होता है? तो पाँच दशमलव छः होता है। अगला आपका क्वेश्चन था कि पीर बुधनी का मेला कहाँ लगता है? तो शिवपुरी में लगता है। इसके आगे देखिए, इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन था कि विजय स्तंभ कहाँ स्थित है? तो राजस्थान के चित्तौड़गढ़ में स्थित है। भारत की पहली चीनी मिल की स्थापना कहाँ की गई थी? तो प्रतापपुर में किया गया था। अगला आपका क्वेश्चन था कि महाबलीपुरम की सभ्यता किस राज्य में स्थित है? तो तमिलनाडु राज्य में स्थित है। अगला आपका क्वेश्चन था कि ट्राफलगर स्क्वायर विश्व में किस शहर में स्थित है? तो लंदन में स्थित है। देखिए इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन है कि पुलित्जर पुरस्कार 2021 पत्रकारिता के क्षेत्र में किसे मिला? तो इसका सही उत्तर आपका हो जाएगा मेघा राजगोपालन को मिला। और यह कब से दिया जाता है? तो यह आपका 1917 ईस्वी से दिया जाता है। अगला आपका क्वेश्चन है कि जर्मनी के एकीकरण का जनक किसे माना जाता है? तो ऑटो वान बिस्मार्क को माना जाता है। भारत की प्रथम यूरेनियम खदान जादूगोड़ा किस राज्य में स्थित है? तो झारखंड राज्य में स्थित है। भारत को पूर्ण स्वराज कब घोषित किया गया? तो 19 दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस को किया गया। इसके आगे देखिए, इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन है कि आर्म्स एक्ट 1878 के समय भारत का वायसराय कौन था? तो लॉर्ड लिटन थे। जीएसटी भारत में कब लागू किया गया? तो 1 जुलाई 2017 को लागू किया गया। भविष्य का ईंधन किसे कहा जाता है? तो हाइड्रोजन को कहा जाता है। अशोक चक्र में कितने तिलियां होती है? तो 24 तिलियां होती है। अगला क्वेश्चन है कि किसे एफ आई ए एफ पुरस्कार 2021 से सम्मानित किया गया? तो अमिताभ बच्चन को किया गया। इस, देखिए इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन है कि किसी व्यवसाय को कितनी श्रेणियों में वर्गीकृत किया जा सकता है? तो दो व्यापक श्रेणी में, एक आपका उद्योग के क्षेत्र में और एक आपका वाणिज्य के क्षेत्र में। निगम कर कौन सा है? तो प्रत्यक्ष कर है। जीएसटी किस प्रकार का कर है, कर है? तो अप्रत्यक्ष कर है। ध्रुपद केंद्र कहाँ स्थित है? तो मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल में स्थित है। तो आज हमने आपके 23 अगस्त से जितने भी जीके और साइंस के क्वेश्चन पूछे गए थे उन सभी के बारे में अच्छे से चर्चा किया। तो चलिए आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।